Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज हम करने जाएंगे chapter 4, that is planning. What do you mean by planning? Planning का मतलब होता है बेटा, planning is deciding in advance what to do, when to do, how to do and by whom it is to be done. इसका मतलब प्लानिंग एक डिसाइड कर देते हैं हम किसमें, एडवांस में ही डिसाइड करके रखते हैं प्लानिंग को कि व्हाट टू डू, क्या करना है, कब करना है, कैसे करना है और किसके द्वारा काम करा जाएगा। इन सब चीज़ों के बारे में हम डिसाइड कर लेते हैं स्टार्टिंग में ही। जो भी काम हम करने जा रहे हैं उसमें जो ये सारी चीज़ हम स्टार्टिंग में ही डिसाइड कर लें कि कौन करेगा, कब करेगा, कहाँ करा जाएगा, किसके द्वारा करा जाएगा, हम इस काम को कैसे करेंगे, ये सारी चीज़ें कहलाती हैं प्लानिंग। प्लानिंग ये होती है डिसाइडिंग एडवांस, हम पहले ही ये सारी चीज़ें डिसाइड करके रख लेते हैं, ठीक है। इसके बाद में आता है what are the functions and characteristics of planning. Characteristics of planning क्या क्या होते हैं? Planning focuses on achieving objects. Planning क्या करता है? अचीविंग, अच्छा इसे एक और नाम से जाना जाता है planning. Planning is a goal oriented, planning is a goal oriented process. Planning क्या है बेटा? गोल ओरिएंटेड प्रोसेस है। गोल ओरिएंटेड का मतलब है हम जो भी बिजनेस कर रहे हैं या फिर जो भी फर्म करने जा रहे हैं आगे चल के, तो हमने उसके लिए जो गोल बनाया है उसको अचीव करने में प्लानिंग बड़ी हेल्प करती है। बगैर प्लानिंग के हम कोई भी गोल को ओरिएंट नहीं कर पाते हैं, कोई किसी भी गोल को अचीव नहीं कर पाएंगे। तो सबसे पहला फंक्शन होता है वो होता है कि प्लानिंग क्या करती है, हमारी गोल ओरिएंटेड प्रोसेस में हेल्प करती है, हमें गोल अचीव करने में हेल्प करती है। Second, planning is a primary function of management. देखो मैनेजमेंट के कितने फंक्शंस होते हैं? पांच होते हैं। Planning, organising, staffing, directing, controlling, पांच फंक्शंस होते हैं। सबसे पहला क्या था? प्लानिंग। तो प्लानिंग क्या है? हमारा प्राइमरी फंक्शन है। अगर हमें कोई भी बिजनेस स्टार्ट करना है, कोई भी काम स्टार्ट करना है, कोई भी चीज़ स्टार्ट करनी हो, सबसे पहले वी नीड अ प्लान। हमें एक प्लान की ज़रूरत पड़ती है। इसी चीज़ को प्लानिंग बोलते हैं। डिसाइडिंग इन एडवांस, क्या करेंगे, कैसे करेंगे, कब करेंगे, कौन कौन मिल करके करेगा, ये सारी चीज़ें डिसाइड कर लेना ही क्या कहलाता है? प्लानिंग कहलाता है। इसके बाद में planning is a pervasive in nature. Pervasive in nature, इसका मतलब समझना, परवेसिव, यूनिवर्सल मीन्स प्लानिंग। यहाँ पर planning is required at all levels of the management. Management के top level, middle level and lower level, हर एक लेवल पर आपको किस चीज़ की प्लानिंग की ज़रूरत पड़ेगी। So planning is a pervasive in nature. Planning is continuous whether you achieved your goal और not, but planning is to be continuous. हमें क्या करना पड़ेगा? प्लानिंग आपको कंटिन्यू रखनी ही पड़ेगी। अगर आपने गोल ओरिएंट कर लिया है तब भी आपको प्लानिंग कंटिन्यू रखनी है। देखो आपने क्या करा है, आपने कहा कि हम यहाँ से लेकर के यहाँ तक पहुँचेंगे, ठीक है, ये आपने डिसाइड करा, ठीक, आप यहाँ तक पहुँच गए तो अब प्लानिंग की कंटिन्यू फिर करो, अब हमें यहाँ तक पहुँचना है, फिर हमें यहाँ तक पहुँचना है, तो हमारा क्या रहता है, प्लानिंग कंटिन्यू रहता है। प्लानिंग क्या रहता है हमारा, कंटिन्यू रहता है, ठीक है। तो प्लानिंग क्या रहेगी हमारी, कंटिन्यूस प्रोसेस होती है। प्लानिंग को आप कहीं भी रोक नहीं सकते, डिसकंटिन्यूस नहीं है। प्लानिंग अगर गोल अचीव कर लेते हो तो अगला गोल क्या करो, ओरिएंट करो। Planning is futuristic looking, planning futuristic process. Planning में हम इसमें डिसाइड कि हमें क्या करना है। प्लानिंग हम का मतलब है फ्यूचर के, हम प्लानिंग देखो आप ट्वेल्थ आप पढ़ रहे हो, आपने प्लानिंग कर रखी है कि अगर मेरे क्लास ट्वेल्थ में इतने आएंगे परसेंटेज, 95 परसेंटेज आएंगे तो मैं इस कॉलेज में एडमिशन लूँगा, 93 आएंगे तो मैं इस कॉलेज में एडमिशन लूँगा, मेरे इतने आएंगे तो मैं इस स्ट्रीम को लूँगा, है ना। क्लास टेंथ में भी हम ये डिसाइड करते हैं अगर मेरे 90 प्लस आए तो मैं साइंस लूँगा, अगर मेरे मैथ में अच्छे आ गए तो मैं साइंस लूँगा, मेरे अगर मैथ्स में अच्छे नहीं आए या साइंस एस एस टी में अच्छे आए तो मैं अपनी आर्ट्स ले लूँगा। इस तरह से हम डिसाइड करते हैं ना, तो यही तो है प्लानिंग इज फ्यूचरिस्टिक और फॉरवर्ड लुकिंग। फॉरवर्ड लुकिंग का मतलब हम आगे देख रहे हैं, तो प्लानिंग क्या है, फ्यूचरिस्टिक प्रोसेस है। प्लानिंग में हम अपने फ्यूचर के बारे में सोचते हैं, जो भी हम पे चीज़ें समस्या आने वाली हैं या जो भी चीज़ है हम उसके बारे में पहले ही सोच के चलते हैं। Planning involve decision making. Planning क्या करता है, डिसीजन मेकिंग इन्वॉल्व करता है। डिसीजन मेकिंग का अगर आप पे सिर्फ एक ही रास्ता है, अगर आप कोई एक ही काम करना चाह रहे हो तो प्लानिंग की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपको आपके पास ऑल्टरनेट्स हैं, जैसे क्लास ट्वेल्थ टेंथ के पेपर देने के बाद आपके पास तीन ऑल्टरनेट्स होते हैं, साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स, ये ऑल्टरनेट्स हैं। तो आपको बेस्ट ऑल्टरनेट निकालना है, तो कौन प्लानिंग डिसाइड करेगा आपका सबसे बेस्ट ऑल्टरनेट निकालने में। बट आप पहले से ही डिसाइडेड हो कि मुझे साइंस लेनी है तो आपको प्लानिंग की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको तो पहले से ही पता है ना, मेरी कितनी भी परसेंटेज आए, कितने भी मार्क्स हैं, मुझे तो साइंस लेनी है, इसमें ऑल्टरनेट की ज़रूरत ही नहीं है, डिसीजन मेकिंग की ज़रूरत नहीं है। डिसीजन मेकिंग की हमें ज़रूरत तब पड़ती है जब हमारे पास ऑल्टरनेट्स हो। तो ये है प्लानिंग इन्वॉल्व डिसीजन मेकिंग, ठीक है। प्लानिंग क्या करता है, हमारे ऑल्टरनेट्स को अच्छे अच्छे आइडियाज़ जो होते हैं उनको छांटने में बड़ी मदद करता है। Planning is a mental exercise. Planning देखो, प्लानिंग फिजिकल एक्सरसाइज नहीं है, मैं प्लानिंग कर रहा हूँ तो आपको दिखूंगा नहीं। प्लानिंग एक मेंटल एक्सरसाइज है जिसके थ्रू आप क्या करते हो, लॉजिकली, लॉजिकली आप किसी चीज़ को सोचते हो और उसके ऊपर विचार करते हो, उसके बाद में उस काम को करना हम स्टार्ट करते हैं। तो प्लानिंग कैसी होती है बेटा, मेंटल एक्सरसाइज होती है, हमें सोचना पड़ता है इसमें, हमें अपने दिमाग का इस्तेमाल करना पड़ता है। ये कोई फिजिकल एक्सरसाइज नहीं कि जाओ और मेहनत करो और काम कर लो, नहीं। सबसे पहले आपको प्लानिंग करने के लिए मेंटल एक्सरसाइज है, आपको हर चीज़ के हर एक एस्पेक्ट सोचना पड़ेगा। अगर आप प्लानिंग कर रहे हो कि मुझे टेंथ के बाद कुछ सब्जेक्ट लेना है, साइंस लेनी, कॉमर्स लेनी, आर्ट्स लेनी है, तो आपको मेंटली तैयार होना पड़ेगा, फिजिकली नहीं मेंटली तैयार होना पड़ेगा। आपको मेंटली ये चीज़ डिसाइड करनी पड़ेगी कि आपको कौन सा स्ट्रीम चुनना है। तो ये तो होते हैं प्लानिंग के फंक्शंस। अब इसके बाद में आता है what are the importance of planning. अगर फंक्शंस ये हैं तो इंपॉर्टेंस क्या है, इसकी कैरेक्टरिस्टिक तो हमने पढ़ ली है, प्लानिंग का मतलब पढ़ा। अब पढ़ते हैं बेटा जी हम क्या चीज़, प्लानिंग की इंपॉर्टेंस।
प्लानिंग प्रोवाइड डायरेक्शन, सबसे पहले तो प्लानिंग हमें क्या कर देता है, एक डायरेक्शन प्रोवाइड कर देता है। करता है नहीं करता है? डायरेक्शन प्रोवाइड कैसे करता है? हमने जो सोच लिया अब हमें उसी डायरेक्शन में चलना है। सही बात है गलत है? बिल्कुल सही बात है। प्लानिंग हमें क्या देता है, एक डायरेक्शन दे देता है। Planning reduces the risk of uncertainty. अब देखो प्लानिंग क्या करता है, जो भी हमारी फ्यूचर में, जो भी हम पर फ्यूचर में डिफिकल्टी आने वाली थी, जो भी हम पर फ्यूचर में समस्या आने वाली थी, अगर हम प्लानिंग अच्छे से करते हैं तो देखो एक होती हैं कैलमिटीज़ जो नेचुरल होती हैं, लेकिन उनको छोड़ दिया जाए, उनके बारे में तो किसी को नहीं पता है। लेकिन कुछ समस्या ऐसी होती है, मान लो मैं बिजनेस करना चाह रहा हूँ मार्कर का, अब मैं मार्कर के बिजनेस के बारे में प्लानिंग कर ली मैंने। अब प्लानिंग अगर मैं करता हूँ, सबसे पहली बात तो ये है कि डायरेक्शन मिलेगा मुझे, इसी का करना है, अपना बिजनेस करना है। दूसरा मेरे को क्या हो जाएगा, अब मैं इसके बारे में सोच के चलूँगा कि मेरी इंक महँगी हो गई तो मार्कर का प्राइस क्या रखूँ, दूसरा कॉम्पिटिटर आ गया तो मार्केटिंग मार्कर का प्राइस अपना क्या रखूँ। तो इस तरह से हम सोचते हैं और अपनी अनसर्टेनिटीज़ को क्या कर देते हैं, दूर कर देते हैं। हम श्योर हो जाते हैं अपनी चीज़ों को लेकर के कि हाँ अब हम इस चीज़ को क्या कर सकते हैं, मार्कर को मार्केट में उतार सकते हैं और जो भी कॉस्ट होगा, प्राइस होगी, मार्केट जब आएगा कोई भी कॉम्पिटिटर तो हम अपने मार्कर की प्राइस को अप डाउन करेंगे। ये हमने पहले ही सोच के रख लिया है। हमें पता है कि मार्कर का दूसरी भी ब्रांड आएगी जो हमें क्या करेगी, कॉम्पिटिट करेगी, तो हम इस चीज़ के बारे में अनसर्टेनिटी को लेकर के चलते हैं। हम पहले ही सोच के चलते हैं कि जैसे कोई कॉम्पिटिटर आएगा हम क्या कर देंगे, अपने मार्कर की प्राइस को कम कर देंगे। उससे क्या होगा, हमारे मार्कर के पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा। Planning reduces overlapping and wasteful activities, ये बिल्कुल सही बात है। अगर हम प्लानिंग करते हैं तो कोई भी एक काम दो बार नहीं हो सकता, हमारा वेस्ट जो है वो कम होगा, ठीक है। अगर हमने डिसाइड कर लिया, प्लानिंग कर ली कि इसको ये काम करना है, हमारे ये मैनेजर्स ये काम करेंगे, हमारे ये वर्कर्स ये काम करेंगे, तो उसके बाद में ओवरलैपिंग का तो कोई सवाल ही नहीं उठता भाई, ओवरलैपिंग तो हो ही नहीं पाएगी और वेस्ट होगा नहीं, क्योंकि हमने एक मैनेजर भी रख रखा होगा हर चीज़ के लिए, एक ऑपरेटर भी रखा हुआ हमने किसी न किसी काम के लिए। तो प्लानिंग क्या करता है, हमें ओवरलैपिंग और वेस्टफुल एक्टिविटीज़ से बिल्कुल ही हमें क्या कर देता है, रिड्यूस कर देता है, ठीक है। प्लानिंग प्रमोट्स इनोवेटिव आइडियाज़। अब हम प्लानिंग करते हैं तो हम क्या करते हैं, अपने आसपास के या फिर अपने एम्प्लॉय से क्या करते हैं, आइडियाज़ का लेते हैं आइडियाज़। अब हमें यहाँ से इनोवेटिव आइडियाज़ मिलते हैं, जो कभी-कभी ऐसा होता है हमारे दिमाग में कोई चीज़ नहीं आती है, हम बोलते हैं मैं ऐसा काम करना चाह रहा हूँ, तो हमें जो आइडियाज़ मिलते हैं तो हमें उसमें से सबसे बेस्ट ऑल्टरनेट क्या करना पड़ता है, ले लेते हैं। तो हमें प्लानिंग क्या करती है, इनोवेटिव आइडियाज़ भी क्रिएट करती है। Planning facilitate in decision making, सही बात है। प्लानिंग क्या करती है, डिसीजन मेकिंग, ये है डिसीजन मेकिंग, डिसीजन मेकिंग में हेल्प करती है। अगर हम पर ऑल्टरनेट्स हैं तो हम बेस्ट ऑल्टरनेट लेंगे ना। प्लानिंग में से बेटा जी हम क्या करेंगे, हम, हम पर बहुत सारे ऑल्टरनेट्स हैं तो हम तो सबसे बेस्ट ऑल्टरनेट लेंगे जो हमें अच्छा लग रहा है कि हाँ इसके थ्रू हमारी मार्केट क्या हो सकती है, ब्रॉड हो सकती है, इसके थ्रू हम अपने बिजनेस को क्या कर सकते हैं, सही कर सकते हैं, तो हम तो वो वाला ऑल्टरनेट लेंगे। प्लानिंग हमें क्या करती है, डिसीजन मेकिंग ऑल्टरनेट छांटने में मदद करती है। Planning establishes standard for controlling, बिल्कुल सही बात है। हम क्या करते हैं, प्लानिंग में एक्चुअल परफॉर्मेंस और प्लान्ड परफॉर्मेंस में कंपैरिजन करते हैं। एक्चुअल परफॉर्मेंस मतलब हमारा जो भी आज का प्रॉफिट है या जो भी हम आज पोजीशन पर हैं, प्रॉफिट या पोजीशन पर आज जो भी हैं, और हमने जो प्रॉफिट और पोजीशन हमने क्या करी थी, प्लान्ड करी थी, प्रॉफिट या पोजीशन हमने क्या करी थी, प्लान करी थी, तो क्या हम प्लान्ड वाली पोजीशन पर पहुँच पाए हैं या नहीं पहुँच पाए हैं, इस चीज़ को भी प्लानिंग क्या करती है, इस्टेब्लिश करती है। अगर पहुँच गए हैं तो और अच्छी बात है, हमें क्या करना है, इसी तरीके से काम करते चलना है। अगर हमने जो प्लान करा था उसे अचीव नहीं कर पाए हैं तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमारी इसमें कहाँ कमी हुई है पूरी प्रोसेस में, जो हमने काम करा है पिछले दो साल, तीन साल, चार साल में, उस कमी को ढूंढना, उसके बाद में उसे दूर करना और फिर से प्लान करना, फिर से अपने गोल्स को अचीव करना। ये क्या कहलाता है, planning establish standard for controlling. Controlling के लिए क्या करता है, एक स्टैंडर्ड को एस्टेब्लिश करता है कौन, प्लानिंग। तो I hope आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। इसी तरीके से सीखने के लिए मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। इसका पार्ट टू मैं अगली वीडियो में लेकर के आऊँगा और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।